फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ सभी के फेवरेट chole bhature, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं और खाने में तो वन ऑफ माय फेवरेट हैं ये, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे ये। तो रेसिपी ना एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, मेरे तरीके से आज मैं आपको बता रही हूँ। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और वीडियो कैसा लगा लाइक करके और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो शुरू करते
तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कटोरी सूजी ले रखा है और अब मैं यहाँ पे सूजी के अंदर सबसे पहले पानी डाल के इसमें ले लूँगी। तो पानी में इसमें इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि ये अच्छे से फूल जाएगी, सूजी जो है वो अच्छे से फूल जाएगी। तो इसे मैं मिक्स करके साइड में रख देती हूँ।
तो यहाँ पे अब मैंने चना की दाल ले रखी है, ये देखिए। तो अब मैंने यहाँ पे वाइट चना ले रखा है, ये देख सकते हैं। कुछ ऐसे होते हैं हमारे वाइट चने और मैंने इन्हें ना पानी में भिगो के रखा हुआ था। तो मैंने इन्हें टोटल पाँच से छः घंटे इन्हें पानी में भिगो के डाल रखा था। और यहाँ पे देखिए ये अच्छे से फूल चुकी हैं और इसके अंदर मैंने ना खाने वाला सोडा डाला था, जिससे ना जो हमारे चने हैं वो बहुत ही अच्छे से फूल जाते हैं। तो अब मैंने यहाँ पे कुकर ले रखा है, कुकर के अंदर मैं चने को डाल दूँगी। पानी को मैंने नहीं डाला है इसके अंदर, पानी में दूसरा वाला डालूँगी। सिर्फ चने को मैं यहाँ पे डाल के ले लूँगी। चना मैंने यहाँ पे डाल के ले लिया है, इन्हें साफ करके धो के ले लेती हूँ सबसे पहले। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको एक ट्रिक बता रही हूँ। सबसे पहले ना यहाँ पे आपको कोई भी एक नॉर्मल सा साफ कपड़ा ले लेना है, छोटा सा। उसके बाद में मैंने यहाँ पे इसके अंदर दो टीस्पून इसके अंदर मैंने यहाँ पे चाय पत्ती डाल के ले लिया है। अब मैं यहाँ पे इसे बंद करके ले लूँगी। ये देखिए कुछ इस तरीके से बंद करके ले लिया है। अब मैं यहाँ पे इसको अंदर रख देती हूँ कुकर के। ज़रूरत के अनुसार मैं यहाँ पे पानी डाल दूंगी, क्वांटिटी के हिसाब से मैं यहाँ पे पानी देख के डालिएगा। अब यहाँ पे इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक डाल के ले लेंगे। अब लीड लगा के ले लेंगे और इसको चार विसल्स हम लगा के ले लेंगे।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं यहाँ पे डो लगा करके ले लेती हूँ। सबसे पहले डो बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले रखा है, यहाँ पे टू कप मैंने यहाँ पे मैदा ले रखा है। अच्छे से इन्हें छान करके ले लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मैदा को छान के ले लिया है अच्छे से। अब आगे बढ़ते हैं, आगे मैं आपको बताती हूँ यहाँ पे क्या करना है। अब मैं यहाँ पे डालूंगी इसके अंदर वन कप शक्कर। शक्कर एक बार ज़रूर डाल के देखिएगा, चेंज आपको इसमें कुछ महसूस होगा, बहुत ही अच्छा लगेंगे इससे पूरियाँ जो है। अब यहाँ पे ना मैं स्वाद के अनुसार नमक डाल के ले लूँगी। अब जो सूजी मैंने, जिसके अंदर मैंने पानी डाल के लिया था ना, तो सूजी का मैंने ना यहाँ पे पानी निकाल करके ले लिया है। और यहाँ पे देखिए सूजी भी अच्छे से, बहुत अच्छे से फूल चुकी है। तो यहाँ पे सूजी मैं डाल करके ले लेती हूँ।
अब मैं यहाँ पे इसके अंदर वन टीस्पून खाने वाला सोडा डाल के ले लेती हूँ। अब मैंने यहाँ पे फ्रेश दही ले रखा है थोड़ा सा। एक कटोरी भर मैंने यहाँ पे फ्रेश दही ले रखा है और यहाँ पे दही को अच्छे से मिक्स करते करते मैं यहाँ पे डो को भी गूंद करके ले लूँगी। तो द, तो दही को हम लोग है ना थोड़ा थोड़ा डाल के ही इसे अच्छे से गूंद करके ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए डो को ना मैंने अच्छे से गूंद करके ले लिया है और डो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसे प्रेस किया है। उसके बाद में ये कैसे एकदम से ऊपर आ रहा है, अपने आप से ही ऊपर आ रहा है, इसका मतलब डो जो है ना बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी बनी है और इसकी जो पूरियाँ भी हैं वो बहुत ही अच्छी बनेंगी। तो मैंने ना इसे बिना तेल के गूंद रखा था। अब मैं यहाँ पे हाथों में तेल लेके इसे थोड़ा सा ऊपर लगा दूँगी। उसके बाद में यहाँ पे मैं इसको तेल के ही हाथों से अच्छे से गूंद करके ले लूँगी। तो यहाँ पे इसे अच्छे से गूंद करके ले लेंगे। तो जो आटा है वो मैंने अच्छे से गूंद करके ले लिया है। अब मैं यहाँ पे इसको एक कॉटन के कपड़े से ढक के या फिर आप चाहे तो एक प्लेट में भी ढक के इसको रख सकते हैं। तब तक मैं यहाँ पे छोले बना के रेडी करके ले लेती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे साइड में मसाले ले रखे हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि मसाले में मैंने यहाँ पे क्या क्या ले रखा है। तो चलिए तो सबसे पहले मैंने आप,
सबसे पहले यहाँ पे देखिए मैंने ले रखा है यहाँ पे जीरा, उसके बाद में साबुत धनिया, तिल ले रखा है, वाइट तिल ले रखा है। उसके बाद में यहाँ पे बड़ी इलायची और छोटी इलायची ले रखा है, दालचीनी ले रखा है, मिक्स मसाला, काली मिर्च और लौंग ले रखा है। तो यहाँ पे इतना मैंने मसाला ले रखा है और साइड में मैंने यहाँ पे सौंफ भी ले रखा है। तो साइड में ना अब मैंने यहाँ पे पैन ले रख, ले लिया है, पैन अच्छे से गर्म हो चुका है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे सबसे पहले जितने भी मैंने मसाले ले रखे थे ना उत, वो सब मसाले मैं यहाँ पे फ्राई करके ले लूँगी, इन्हें ड्राई रोस्ट करके ले लेना है। इनका कलर जो है हल्के से तब चेंज रहेगा, तब तक हमें इन्हें फ्राई करके ले लेना है। हमें छोले के लिए यहाँ पे मसाला बना के रेडी करना है। तो ये जो मसाला मैं बना रही हूँ ना, ये बहुत ही टेस्टी मसाला है और इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, सच्ची में बहुत ही टेस्टी बनते हैं छोले जो हैं। तो इन्हें लो फ्लेम पे मैं यहाँ पे अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी जब तक इनका कलर चेंज नहीं हो जाता। तो यहाँ पे देखिए मसाले जो है ना वो चटक रहे हैं अभी। तो यहाँ पे ना मैं अभी जो मसाले हैं वो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इसका मतलब यहाँ पे अभी मैं दूसरे प्लेट में निकाल करके ले लेती हूँ। और अब मैं यहाँ पे मसालों को अच्छे से ठंडा करके ले लूँगी, इन्हें रूम टेम्परेचर पे आने के लिए सेट करके ले लेंगे। चलिए वही पैन ले लिया है वापस से मैंने। अब मैंने यहाँ पे ना प्याज ले रखा है, प्याज को यहाँ पे मैंने इस तरह के स्लाइसेस में काट करके ले लिया है।
और अब मैं यहाँ पे इन्हें भी रोस्ट करके ले लूँगी लो फ्लेम पर, जब तक इनका कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। और मैंने ना यहाँ पे बड़े साइज़ के दो प्याज लिए मैंने यहाँ पे तो फिर आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ तो थोड़ा सा मैं ज़्यादा प्याज यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे मतलब दो प्याज मैंने लिए थे। आप अपने अकॉर्डिंग भी प्याज यहाँ पे ले सकते हैं। और मैं प्याज को ड्राई रोस्ट नहीं कर रही हूँ, इन्हें इस, इसको सबसे पहले हमें अच्छे से प्याज को खोल लेना है, उसके बाद में मैं यहाँ पे तेल डाल दूँगी। तो प्याज को मैंने ना यहाँ पे अच्छे से खोल करके ले लिया है, यहाँ पे बारीक कटा हुआ मैं अदरक डाल के ले लूँगी। इसके बाद में मैं यहाँ पे मिर्ची को भी डाल दूँगी इसके अंदर, मिर्ची को भी बारीक पीसेस में मैंने यहाँ पे काट करके ले लिया है। उसके बाद मैं लहसुन डाल दूँगी। अब मैं इन्हें अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर तेल डाल दूँगी। सरसों का तेल यूज़ किया है, अगर आप चाहें तो नॉर्मल तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। इसी के अंदर अब मैं यहाँ पे टमाटर भी डाल के ले लूँगी। अब मैं यहाँ पे टमाटर डालने के बाद में इसे अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे जो प्याज का कलर है ना वो चेंज हो रहा है अभी हल्का हल्का सा। और मैं भी इन्हें मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करके ले रही हूँ। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर धनिया की डंडी भी डाल दूँगी। तो अच्छे से फ्राई हो चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं सभी चीज़ें, प्याज, टमाटर वगैरह सब अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब गैस को बंद कर देते हैं और इसे भी ठंडा करके ले लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मसाले ठंडे हो चुके हैं। जब तक मैं यहाँ पे प्याज को फ्राई कर रही थी ना, मसाले ठंडे हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पे इन्हें पीस करके ले लूँगी मिक्सी में। तो सारे जो मसाले हैं ना वो मैं एक ही साथ में पीस करके ले लूँगी। अच्छे से पीस करके ले लेना है। तो यहाँ पे देखिए पाउडर जो है ना वो पीस करके मैंने ले लिया है। यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए फ्रेंड्स। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे ना पीस करके ले लिया है और यकीन मानिए जो मसाले की खुशबू है ना वो बहुत ही अच्छी आ रही है, बहुत ही लाजवाब इसकी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स, मैं आपको बता नहीं सकती। ज़रूर इसको एक बार ट्राई करके देखिएगा, इस मसाले को ज़रूर बना के ट्राई करके देखिएगा। और साइड में मैंने यहाँ पे प्याज टमाटर को भी निकाल करके ले लिया है ताकि ये भी ठंडे हो जाए, फिर बाद में हम इनको भी मिक्सी में लगा करके ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारे प्याज और टमाटर भी ठंडे हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पे इन्हें पीस करके ले लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक पैन ले रखा है। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर तेल डाल के ले लूँगी। तो तेल हमारा यहाँ पे अच्छे से गर्म हो चुका है। अब जो मैंने मसाला यहाँ पे पीस करके ले लिया है, जो प्याज टमाटर वगैरह थे, उनका जो मसाला पीस करके लिया है, अब मैं यहाँ पे तेल में डाल दूँगी इसको। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर फ्रेश करी पत्ता डाल दूँगी।
अब मैं यहाँ पे अच्छे से ना मिक्स करके ले लेती हूँ। तो यहाँ पे ना हमारा चटनी अच्छे से फ्राई हो रहा है। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर वन टीस्पून हल्दी डाल दूँगी। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर half teaspoon red chilli powder डाल दूँगी, यानी कि लाल मिर्च मसाला। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर थोड़ा सा चुटकी भर हींग डाल के ले लेती हूँ। अब इन मसालों को अच्छे से मिक्स करके ले लेते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद में वन टीस्पून मैं इसके अंदर धनिया पाउडर डाल दूँगी। तो इसे अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी। अब मैं यहाँ पे बिल्कुल इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के ले लेती हूँ। जिस मिक्सी में मैंने पीस लिया था ना, थोड़ा सा मसाला उसमें बच जाता है तो उसी में मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स करके इसमें पानी मैंने डाल दिया है। और यहाँ पे गैस को मैंने लो फ्लेम पे रखा हुआ तो यहाँ पे मसालों को मैं यहाँ पे दो मिनट के लिए लीड लगा के ढक के इन्हें लो फ्लेम पे मैं कुक कर ले कुक करके ले लूँगी। तो दो मिनट यहाँ पे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। और मसाले भी अच्छे से यहाँ पे हमारे कुक हो रहे हैं। अब मैं यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी। तो यहाँ पे देखिए, मैंने आपको कहा था कि चने को ना चार सीटी लगवानी है और यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारी चाय पत्ती है उसने भी कलर छोड़ दिया है अपना और यहाँ पे जो हमारे चने हैं वो भी अच्छे से उबल चुके हैं। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर चने को डाल दूँगी। इसी के साथ में मैं इसका पानी में डाल के ले लूँगी। तो अब मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा इसके अंदर गर्म पानी डाल रही हूँ। आपको जितना चाहिए आप वहाँ, यहाँ पे उतना डाल सकते हैं। गर्म पानी डालने से ये थोड़ा जल्दी कुक हो जाता है। तो अब मैं इसे अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी। अब इसके अंदर मैं यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डाल के ले लूँगी। तो नमक यहाँ पे ध्यान से डालिएगा क्योंकि जब मैंने छोले उबाले थे तभी मैंने उसके अंदर नमक डाला था। तो यहाँ पे नमक मैं यहाँ पे थोड़ा सा ही यूज़ कर रही हूँ। अब जो मैंने यहाँ पे सीक्रेट मसाला बनाया था ना, वो भी मैं यहाँ पे डाल के ले लूँगी। तो टोटल मैं यहाँ पे टू टीस्पून डाल के ले लूँगी। अब यहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। अब मैं यहाँ पे इसको लो फ्लेम पर टेन मिनट्स के लिए लिड लगा के कुक करके ले लेती हूँ। आप चाहे तो बीच बीच में इसको मिक्स भी करते रहिएगा। तो यहाँ पे मैंने कसूरी मेथी ले रखा है। इसे सबसे पहले मैं हाथों से क्रश करके ले लूँगी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि छोले जो है हमारे अच्छे से बॉईल हो रहे हैं। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर कसूरी मेथी डाल दूँगी और उसी के साथ में यहाँ पे मैं खूब सारा फ्रेश फ्रेश धनिया भी डाल दूँगी। अब मैं यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी। और यहाँ पे देखिए छोले बन के रेडी हो चुके हैं हमारे। अब इसे हम लोग साइड में रख देते हैं और अभी हम लोग पूरी बनाते हैं। तो चलिए फिर बनाते हैं पूरी। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना शुरू करते हैं। आटा भी यहाँ पे आधे घंटे अच्छे से रेस्ट हो चुका है। अभी यहाँ पे कपड़े को निकाल करके ले लेते हैं और यह भी यहाँ पे पूरी बना के रेडी करके ले लेते हैं हम लोग। इससे पहले यहाँ पे मैं आटा को अच्छे से गूंद करके ले लूँगी।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा जो हमारा डो है ना वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है। तो लोही मैं यहाँ पे तोड़ के ले लूँगी एक नींबू के साइज़ जितना। और इसको साइड में रखते जाएँगे ताकि मैं एक ही साथ में बहुत सारे बना सकूँ। अब मैं यहाँ पे तेल लगा के ले लूँगी प्लेटफॉर्म पे ताकि चिपके ना और बेलन पे भी लगा दूँगी साथ में। अब मैं यहाँ पे जो मैंने लोही ले रखी है, इसे अच्छे से बेल करके ले लेंगे। यहाँ पे देखिए, अच्छे से इसे मीडियम साइज़ में हम बेल के ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, पूरी जो है ना वो बेलन से कहीं पे भी चिपक नहीं रही है और बहुत ही ज़्यादा ये देख सकते हैं गोल बन रही है हमारी जो पूरी है। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। आप अपने साइज़ और इसको भी आप कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं आपको जितना चाहिए उतना। तो यहाँ पे मैंने पहला पूरी रेडी करके ले लिया है। तो साइड में ना मैंने यहाँ पे पहले से तेल रख दिया था गर्म होने के लिए और तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। यहाँ पे मैंने एक लोही, छोटी सी लोही मैंने यहाँ पे डाल के देख लिया था और तेल गर्म हो चुका है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे पूरी को फ्राई करके ले लेती हूँ। यहाँ पे देखिए पूरी को डाल दिया है, काफ़ी अच्छे से अभी अभी यहाँ पे फ्राई भी हो रही है हमारी पूरी जो है। ये देखिए पूरी जो है वो फूल रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने अच्छे से। अब मैं यहाँ पे दूसरी साइड से भी इन्हें फ्राई करके ले लूँगी। तो यहाँ पे जब तक हमारा यहाँ पे पूरी फ्राई हो रहा है ना, तब तक मैं यहाँ पे दूसरा भी बना के रेडी करके ले लेती हूँ। ये देखिए अच्छे से मैंने यहाँ पे इसे भी बेल के ले लिया है, तेल में डाल डाल के भी ले लिया मैंने यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए ये वाली जो पूरी भी है ना, डालते ही अच्छे से एकदम फूल रही है, देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छे तरीके से फूल रही है। यहीं पे अब मैं साइड में दूसरे वाली पूरी भी बेल करके ले रही हूँ। देखिए पूरी जो पूरी जो है वो बहुत ही अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमारा tasty chole bhature बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी दिख रहे हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके साथ में ही साइड में मैंने यहाँ पे सलाद ले रखा है, अगर आपके पास कोई और भी ऑप्शंस हैं तो आप उसमें ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे खीरा ले रखा है क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में।
और I hope आपको ये रेसिपी अच्छा लगा होगा क्योंकि मैंने इसमें आपको ट्रिक्स भी बताई हैं। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, जो भटूरी और जो छोले की जो खुशबू आ रही है ना, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आ रही है। सच्ची में आपको बता रही हूँ मैं, आपको एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा मेरे तरीके से। तो I hope आपको ये रेसिपी अच्छा लगा होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।